हमसे हमेशा जुड़ी रहने के लिए हमें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं सबसे बड़ा रहस्य आपके सामने और चमतकार नागणी से 3 किलो मीटर दूर करजार गाउ में एक बड़ा रहस्य है जो कई जुगों से आज भी जारी है हम बात कर रहे हैं विजार माताजी मंदिर करजाल की जो श्री 2008 राज भारती जी महराज के देख रेक में पूजा पाट बहुती अच्छी तरह से धाम बनाया ऐसे ऐसे चमतकार है जो आज भी मौजूद है ऐसे चमतकार आपने कहीं नहीं देखे होंगे कैसे बड़े परवत को दो भागों में किया कैसे कैसे विशाल पताल वेरी पानी का चमतकार जो भकरर आकाल में भी पानी रहता है पहाड पर जरूर देखें एक बार रामी लकाराम दिवासी बताते हैं कि विजार माताजी जब रत पर सवार होते हुई करजाल के पहाडों की तरफ आई तब पूरी पहाडी पत्थर की थी मगर माता के रत के आगे पहाडों ने भी रास्ता दिया पहाडों के दो भागों में बाटना पड़ा और आज भी रत का रास्ता साफ दिखता है दोनों पहाडों के बीच में और आगे और भी रहस्य बढ़ा है जो हजारों लोग आज भी देखने आते हैं विजार माताजी के मंदिर के पास एक बढ़ा और पहाड आया जो विशाल पत्थर है उसका एक और रहस्य और चमतकार से एक पानी की वेरी है जो मीठे पानी से भरी रहती है हजारों साल से आज भी पानी मौझूद है कितना भी बढ़ा और भयंकर अकाल क्यों नहीं पढ़ा हो उस वेरी में पानी हमेशा रहता है इस वेरी में पानी कहां से आता है और कहां जाता है अभी तक किसी को पता नहीं है और लोग बोलते हैं कि मैं कोई भी पानी का गिलास या कोई भी बरतन डालते हैं तो नागनी के पास आवरिया नाम का एक कुवा है जो उसमें बरतन और गिलास मिले हुए हैं और वैसे ही आसपास बहुत कुए है उनमें पानी भी नहीं है जमीन पर पत्थर पर पानी आता है अपने आप हर दिन वो भी कई हजारों सालों से पानी मौजूद है और लोग कितना भी पानी भर कर ले जाते हैं फिर भी पानी खतम नहीं होता है और विजान माता जी का मंदिर एक बड़े पहाडों के बीच में आया है जो कई रहस्य है जो आप अपने आखों से देख सकते हैं और वहाँ पहाडों के बीच में एक गुफा है जो एक तरफ से अंदर जाते हैं तो दूसरी तरफ से बाहर आ जाते हैं एक बार जरूर अपने आखों से देखें जारू टीवी के नागाणी से महिंदर सिंग परमार की रिपोर्ट